आज प्रधानमंत्री ने कहा कि हम सरकार चलाएंगे बहुमत से नहीं सहमति से, तो अब जब स्पीकर का नाम का कल ऐलान होगा तो मैं उम्मीद कर रही हूं उस पर भी सहमति होगी।
मुझे लगता है होनी चाहिए। लोकतंत्र में कहीं ना कहीं चाहे वो स्पीकर का विषय रहा हो, हमेशा से ही कोई बहुत ज़्यादा परेशानियां रही नहीं है, दोनों तरफ से सहमति बनी है, सिर्फ मैं अगर एक बार को छोड़ दूं तो। और इसके अलावा आज जो स्थितियां रही वो भी बेहतर ही रही कहीं ना कहीं। हाँ, स्पीकर को लेकर विपक्ष को भी एक बात को बहुत अच्छे तरीके से पता है कि आप माहौल बना सकते हैं, लेकिन जब मामला स्पीकर का हो या फिर डिप्टी स्पीकर का हो तो उसके लिए नंबर्स बहुत ज़रूरी है। बट फिर भी बाय एंड ऑफ एवरीथिंग एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और वो ये कि लोकतंत्र में आम सहमति बने और आम सहमति बनने के बाद इस तरह की जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है उसमें कोई बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा ना हो तो ज़्यादा बेहतर है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने आज जब कहा कि हाँ हम चाहते हैं कि सहमति से सदन चले, तो ये कहीं ना कहीं उम्मीद की जाती है कि विपक्ष की तरफ से भी इसी तरह का जो रवैया है वो देखने को मिले।
आपने जो बात कही है कि हंगामा कर सकते हैं लेकिन नाम पर मोहर लगेगी, तो हंगामा कौन कर रहा है? उनका उनका इशारा साफ।
Sucherita जी देखिए, भारत के लोकतंत्र में पक्ष विपक्ष की भूमिकाएं अलग हो सकती हैं, लेकिन लक्ष्य एक है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी 2014 से लेकर 2024 तक जिस तरह से लोकतांत्रिक मर्यादाओं को, लोकतांत्रिक मूल्यों को, लोकतांत्रिक परंपराओं को बहुत निचले स्तर तक पहुंचाया है, तो ये उसका खामियाजा भारतीय जनता पार्टी को भुगतना पड़ सकता है। जो परंपराएं भारतीय जनता पार्टी तोड़ना चाहती है, इंडिया गठबंधन लोकतंत्र के उन परंपराओं को बचाने के लिए और उन परंपराओं को आगे बढ़ाने के लिए जो भी जरूरी कदम होगा वो उठाने के लिए बिल्कुल करेंगे हंगामा।
वो हंगामा भी होगा तो करेंगे, आप ये कह रहे हैं। अच्छा, करेंगे हंगामा, आप मान रहे हैं हंगामा करेंगे।
देश हित में हंगामा करेंगे, बिल्कुल देश हित में, बिल्कुल देश हित में। अगर
अच्छा, कौन सी, आज देखिए उन्होंने कहा लोकतांत्रिक प्रक्रिया कौन सी तोड़ी है? आपने कहा कि संविधान हिलाकर आप लोगों ने आज हंगामा, आज वहां पर जो प्रदर्शन किया, आप लोगों ने कहा कि संविधान ये तोड़ रहे हैं, संविधान को खत्म कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं बता दीजिए।
भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े नेता आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने विपक्ष मुक्त भारत की बात करने की बात करने वाले लोग कैसे आप परंपरा की बात कर सकते हैं? जो विपक्ष को बैठने नहीं देना चाहता है, उसके आंख से दिखाई नहीं दे विपक्ष, इससे आप परंपराओं की बात कैसे कर सकते हैं?
वैसे तो उन्होंने वैसे तो उन्होंने कांग्रेस मुक्त की बात करी थी, आपने खुद को भी अपने लपेटे में ले लिया, मतलब आपको भी खत्म कर दे।
बहुत बहुत छोटी एंटिटी है, बहुत छोटी एंटिटी है। नहीं नहीं, वो वही बात है ना, अब आप मोदी की तरह मत बोलिए।
नहीं नहीं, मैं मोदी की तरह नहीं बोल रही हूँ, उन्होंने कांग्रेस मुक्त की बात कही थी, ये सब जानते हैं ना। उन्होंने आरजेडी का नाम लिया ना उन्होंने आ, आ, किसी और आपकी पार्टी का नाम लिया, समाजवादी पार्टी। अब आप अगर उसको अपने खाते में समझ रहे हैं तो ठीक है, लेकिन मैं एक बार फिर पूछूंगी, आज जिस तरह से प्रदर्शन किया संविधान की प्रतियां लेकर, मैंने धर्मेंद्र जी से भी वही पूछा, कंचना जी, कैसे खत्म कर रहे हैं? उन्होंने तो इमरजेंसी की याद दिला दी, कल पचास साल हो रहे हैं इमरजेंसी को, वो काला अध्याय था संविधान पर सबसे बड़ा हमला।
देखिए, ये विपक्ष का रवैया कैसा होगा ये निर्भर करता है कि सत्ता पक्ष का रवैया कैसा है। अगर आप हमारे साथ अच्छे से व्यवहार करोगे, आप हमें प्रतिपक्ष मानोगे, आप हमें वो ओहदा दोगे जो संसद में, जो लोकतंत्र में, जो भारतीय लोकतंत्र में एक प्रतिपक्ष डिजर्व करता है, तो हम यहाँ पर कोई हल्ला हु हल्ला मचाने नहीं आए हैं, हम जनता की आवाज़ पहुँचाने आए हैं, उनके द्वारा चुनकर आए हुए हैं। और संविधान खत्म करने की बात ऐसे, जो पिछले साल डेढ़ सौ से ज़्यादा आप सांसदों को एक मिनट में संसद के बाहर फेंक देते हो और उनके अनुपस्थिति में आप बिल पे बिल, बिल पे बिल पास किए जाते हो, ये होता है संविधान को खत्म करना। और हमने नहीं कहा, आप ही के नेता ने घूम घूम कर कहा, क्यों नहीं उनको बोला आपने, क्यों नहीं उनको मना किया आपने, क्यों नहीं कहा कि संविधान खत्म नहीं होने देंगे? और आकर क्या सफाई देते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी? आपने उनको क्या कैंडिडेचर को खत्म ख-, खत्म किया? नहीं किया, आपने उनको चुनाव लड़ाया। तो ये आप लोकतांत्रिक व्यवस्था को जो ढाने की कोशिश कर रहे हो, हम उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। और वो आज सिंबॉलिक था, संविधान दिखाना सिंबॉलिक था और यह बताना था कि भारतीय लोकतंत्र में किसी के पास।
अच्छा, उन्होंने एक और बात कर दी भाई अजय जी, उन्होंने आज एक और बात कही है, मैं आपसे पूछ रही हूँ। उन्होंने कहा कि काला अध्याय था, कल पचास साल हो जाएंगे इमरजेंसी को, संविधान पर सबसे बड़ा हमला था। विपक्ष कह रहा है कि ये बिना इमरजेंसी लगाए ही संविधान खत्म कर रहे हैं।
देखिए, ये तो फिर लालू जी से पूछा जाना चाहिए जो इमरजेंसी की देन है। इमरजेंसी के टाइम में देश ने उनको सुना, जयप्रकाश नारायण के पीछे लालू जी, हमारे नेता रामविलास जी, नीतीश कुमार, सब तो वहीं की पैदाइश हैं। अब समय का चक्र ऐसा घूमा है कि जो व्यक्ति संविधान बचाने के लिए जेल के सरीखों में रहा, अपनी बड़ी बेटी का नाम मीसा रखा, आज वो उन्हीं के साथ जाकर के मजबूर है खड़ा होने के लिए और संविधान के विपक्ष में बोलने के लिए। आज तो लालू जी कम से कम आज के दिन इमरजेंसी के नाम पर तमाम समाजवादी साथियों को एक छत्र के नीचे इकट्ठा होना था और कांग्रेस की उस तानाशाही हुकूमत के खिलाफ प्रदर्शन करना था। आज
अच्छा, तो आप यार आपने बड़ी बात कह दी, आपने कहा कि जो समाजवादी प्रदर्शन कर रही थी, आज समाजवादी एक बड़ा गुट है, आज धर्मेंद्र जी देख रहे हैं बहुत संख्या में पहुंचे थे, वो भी हमने देखा, वो कह रहे हैं इनको तो उस इमरजेंसी माइंडसेट के खिलाफ प्रदर्शन करना चाहिए था, आप तो मोदी के खिलाफ कर रहे हैं।
देश ने समाजवादी पार्टी को तीसरे सबसे बड़े नंबर की पार्टी देने का आशीर्वाद दिया है, उसकी जिम्मेदारी को हम समझते हैं। जब इमरजेंसी में विरोध करने की आवश्यकता थी तो समाजवादी उस समय विरोध करते थे। आज अघोषित इमरजेंसी अगर है तो समाजवादी पार्टी उसमें विरोध कर रही है। संविधान बचाने के लिए समाजवादी हमेशा सड़कों पर आंदोलन करते रहे हैं और लोगों के हितों के लिए जो भी जरूरी कदम हो हम उसके लिए लड़ते रहेंगे। आप मुझे बता दीजिए, मोदी जी को पंद्रह दिन हो गया शपथ लिए हुए, नीट परीक्षा लीक हुई, देश की सबसे प्रतिष्ठित परीक्षा लीक हुई, उस पर क्यों नहीं बोल रहे हो? यूजीसी नेट की परीक्षा लीक हो गई, उस पर क्यों नहीं बोल रहे प्रधानमंत्री जी?
ये तो आप लोग घेरेंगे ना, जब संसद सत्र शुरू होगा तो घेरेंगे ना।
मुझे बताइए। बिल्कुल घेरे।
हाँ
संविधान हमारा हथियार है, संविधान हमारा हथियार है लोकतंत्र को बचाने के लिए।
बिल्कुल है।
उसी संविधान के सहारे हम इनको घेरेंगे और देश के साथ अन्याय बिल्कुल नहीं होने देंगे। हवाई चप्पल पहनने वाले को हवाई जहाज में भेजने का वादा करने वाले जनरल ट्रेन में जाके देखिए, लोग लेटरिन में बैठकर यात्रा करने को मजबूर हो गए हैं।
मैं एक बार शिवम आपके, मैं अनुज जी के पास जाऊंगी इससे पहले।
हाँ देखिए, इस देश में नरेंद्र मोदी की अगर मैं बात करूं तो एक चाय वाला जो देन है वो देन ही संविधान की है।
हाँ
अगर कांग्रेस में और लालू प्रसाद यादव की पार्टी में संविधान होता ना, तो ये जो इनके बेटे आज सांसद बने बैठे, इनको कोई पार्षद बनाने को तैयार नहीं था। संविधान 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 का रट्टा लगा रहे हैं। अगर मैं बात करूं, इनके नाना जी, इनके अब्बा, इनकी दादी, इनकी अम्मी, चौसठ बार इन्होंने संविधान बदल दिया। आज कहते हैं संविधान की रक्षा हम करेंगे। किससे करोगे? अरे अपने खानदान से कर लिए होते।
अपनी पार्टी में अगर संविधान होता तो पार्षद ना बन पाते ये लोग।
अनुज जी जरा माइक, अनुज जी जरा माइक उठा लीजिए।
गजब बात है, इस देश में संविधान है और वो रहने वाला है, लेकिन हाँ कुछ लोग हैं जिनको अपने परिवार में और अपनी पार्टी में संविधान लाना है, वो ले आए और वो बचा ले तो बहुत बड़ी बात होगी।
अच्छा, ये जो बात कह रहे हैं, मैं एक मिनट आ रही हूँ, मैं एक बार अनुज जी के पास जा रही हूँ। अनुज जी वो कह रहे हैं कि इतनी बार संविधान बदलने वाले आज बोल रहे हैं कि हम संविधान बदलने नहीं देंगे, और उन्होंने जिक्र इमरजेंसी का किया, कांग्रेस के नेताओं पर सीधा हमला है, निन्यानवे आ गए हैं तो वो कह रहे हैं कि इतना ज्यादा आप अपना इतिहास भूल गए।
देखिए, अभी बहुत अच्छी बात शिवम भाई ने बोली और कहीं ना कहीं जो संविधान का इन्होंने जो उदाहरण दिया कि कांग्रेस की सरकार में किस तरह से संविधान का पालन होता था और किस तरह से संविधान को जो है माना जाता था, उसी की देन थी कि एक चाय वाला देश का प्रधानमंत्री बना, सांसद बना, मुख्यमंत्री बना।
हाँ, हम्म,
ये निश्चित तौर पे जो है कांग्रेस और जो है पूर्ववर्ती सरकारों की देन थी। लेकिन इनके इस दस वर्ष के दौर में क्या हुआ, जो चुने हुए सांसद थे उनकी सांसदी इन्होंने अलोकतांत्रिक तरीके से छीनी, उनका बंगला छीना, उनको जो है कहीं ना कहीं फर्जी मुकदमे डाले, लेकिन अंत में सत्य की जीत हुई। सुप्रीम कोर्ट से राहुल गांधी जी की संसद सदस्यता बहाली हुई, उनको वापस उनका अधिकार मिला। तो ये संविधान की धज्जियां उड़ाने का काम इन्होंने किया है, जो आज पहले दिन कांग्रेस समेत तमाम इंडिया अलायंस के जो सांसद हैं संविधान इसलिए प्रति लेकर के गए कि जब वो शपथ ले रहे हैं तो संविधान सामने से दिखे कि संविधान लागू होना चाहिए।
जी ने तो अपनी शुरुआत जब सरकार बनाने का दावा पेश किया तो शुरुआत ही संविधान को हाथ में लेकर की है, आप उन्हीं पर आरोप लगा
नहीं, संविधान हाथ में लेकर के शपथ लेना अनिवार्य है इसलिए लिया।
नहीं नहीं, आज की बात नहीं कर रही हूँ, जब सरकार गठन के लिए संसद में पहुंचे थे दावा पेश करने, उससे पहले जो एनडीए की बैठक हुई उसमें संविधान की शुरुआत है, और आप तो सब कह रहे हैं संविधान हाथ में उठाना मायने नहीं रखता, तो आप लोग भी तो आज संविधान हाथ में उठाकर कह रहे हैं।
नहीं, हमारे लिए मायना रखता है क्योंकि मानते हैं।
अच्छा, उनके लिए नहीं रखता,
जो लोग नहीं मानते संविधान को, ये उनको सबक सिखाया जा रहा है, उनसे तय नहीं कर, हम नहीं तय कर रहे हैं, ये जनता तय करेगी और इनके इनके कारनामे तय कर रहे हैं, इनके कारनामे बता रहे हैं कि किस तरह से संविधान की धज्जियां इन दस वर्षों में उड़ी है।
आप कैसे तय करेंगे? ये आप कैसे तय करेंगे? जनता तय करेगी।
आज समय ये था, आज के दिन भी शपथ लेने के समय जो है पहले पहले सांसद जो है देश के शपथ ली जिसने तीसरी कार्यकाल में, क्या उनसे आज अपेक्षा की जा रही थी कि जो देश में जो वर्तमान के मौजूदा हालात हैं उन पर दो शब्द बोला जाता है?
प्रक्रिया होती है, एक मिनट एक मिनट, प्रक्रिया नहीं है, शपथ ग्रहण की तो प्रक्रिया है ना, अब उसमें कहां से वो
ये प्रक्रिया, हाँ, लेकिन ले, लेकिन विपक्ष पे हमला करने की प्रक्रिया कहाँ है? ये कौन सी शिष्टाचार है? ये कौन सी प्रक्रिया है? ये कौन सी? आज आज बोलना था तो उस चीज पे बोलते, देश की जनता से माफी मांगते।
नहीं, अच्छा एक बात बताइए, एक बात बताइए, इमरजेंसी, इमरजेंसी इस देश का काला अध्याय है कि नहीं?
देखिए, निश्चित तौर पे कांग्रेस, मुझे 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 बोलने दीजिए, मैं मैं वही बोल मैं वही बोल रहा हूँ।
है ना? इमरजेंसी काला अध्याय है? नहीं नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, इमरजेंसी काला अध्याय है कि नहीं?
देखिए, कांग्रेस के नेता सुचरिता जी, मैं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ है, अब मुझे पूरी बात, लेकिन आप जाएंगे नहीं, मेरे मुझे मुझे पूरी आप पूरी बात बोलने दीजिए, मैं एक एक आपकी बात जो बोलना चाहती मैं बोलूंगा, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ।
इमरजेंसी काला अध्याय है कि नहीं? अनुज जी, ये, ये आप बोल नहीं पा रहे है काला अध्याय, तो उन्होंने काले अध्याय पर हमला किया है, कांग्रेस पर नहीं किया है, काले अध्याय पर किया है।
ये राहुल गांधी जी ने स्वीकार किया कि जो इमरजेंसी उस समय लागू हुई थी निश्चित तौर पे वो गलत था, लेकिन ये साहस होना चाहिए कि अगर हमारे पूर्ववर्तियों ने, हमारे पूर्वजों ने कुछ अगर गलत किया है तो उनको स्वीकार करने का साहस राहुल गांधी समेत कांग्रेस नेताओं का है। लेकिन वर्तमान की मौजूदा मौजूदा सरकार, मौजूदा भारतीय जनता पार्टी की अपनी कमियों से, अपनी गलतियों से कब माफी मांगेंगे?
ठीक है।